बिना रोय यह कहानी सुन सकते हो क्या। पती पत्नी में छोटी सी बात पर जगडा हो गया। गर्मियों की रात थी। वह दोनों अपनी अपनी जगह सो गए। आधी रात को पती को बहुत जोर से प्यास लगी। वाटर कुलर पास ही मेज पर रखा था तो उसने खुद उठा किसी का मोहताज नहीं हूँ। पत्नी ने पास आकर पती का गिरेबान पकड़ लिया और बोली। एक बात गौर से सुन लो। लड़ाई अपनी जगह है। लेकिन मैं अपना हक और खुशी को छिनने नहीं दूंगी। पता है आपको पानी देते हुए मुझे खुशी होती ह भले ही बातचीत बंद क्यों नहीं हूँ। लेकिन आप पानी खुद नहीं पिएंगे। ऐसा कहते कहते पत्नी की आँखे नरम नाजुक सुर्ख थी। पती ने उसे गले लगाया और जगड़ा खत्म कर लिया। और फिर दस साल बाद जब रात को दो बजे पती पानी पीन मेरे भाईयों और बहनों अपने करीब के लोगों की जिन्दा रहते कदर कीजिए। यह जिन्दगी कब खत्म हो जाए। किसी को नहीं पता। इसलिए इस छोटी सी जिन्दगी की अहमियत समझे। अपने खास लोगों को यह वीडियो जरूर शेयर करें।